तो इकहत्तर साल उम्र हो रहा है, इतने बुजुर्ग है, लेकिन इनका जज्बा देखिए, जुनून देखिए। ये खुद अभी साइकिलिंग करके भारत भ्रमण करते हैं। ये देखिए, ये साइकिल है इनका, यहाँ पर पूरा बोर्ड वगैरह लगा हुआ है, ये देख सकते हैं, इसी साइकिल से ये अभी भारत भ्रमण कर रहे हैं। तो कहते हैं आपके अंदर में अगर जुनून और जज्बा हो तो आप क्या कुछ नहीं कर सकते हैं। अभी जो ये अंकल जी को देख रहे हैं मेरे साथ, इनका उम्र हो रहा है बहत्तर साल ना अंकल जी? नहीं, इकहत्तर साल, इकहत्तर पूरा हो गया।
हाँ हाँ इकहत्तर पूरा।
तो इकहत्तर साल उम्र हो रहा है, इतने बुजुर्ग है, लेकिन इनका जज्बा देखिए, जुनून देखिए। ये खुद अभी साइकिलिंग करके भारत भ्रमण करते हैं। ये देखिए, ये साइकिल है इनका, यहाँ पर पूरा बोर्ड वगैरह लगा हुआ है, ये देख सकते हैं, इसी साइकिल से ये अभी भारत भ्रमण कर रहे हैं। यहाँ पे देखिए लिखा हुआ भारत भ्रमण साइकिल यात्रा, बारह ज्योतिर्लिंग यात्रा। इनका मेन मकसद है ज्योतिर्लिंग यात्रा अभी स्टार्ट किए हैं ये काशी विश्वनाथ ज्योतिर्लिंग बनारस से। तो और अंकल जी कहाँ से रहते हैं? महेंद्र परमार इनका नाम है, गुजरात से ये बिलोंग करते हैं। अंकल जी पहले ये बताइए, आप इतना उम्र होने के बाद मतलब ये आइडिया कैसे आया कि हमको साइकिल भ्रमण करना है, मतलब कैसे इच्छा जाहिर होगी आपका?
मेरे सालों से मेरी इच्छा थी और मैं मैं शिव भक्त हूँ तो शिव जी ने मुझे प्रेरणा दी कि चले आओ। कैसे?
शिव जी के आप भक्त हैं, इसीलिए बारह ज्योतिर्लिंग आपको जो है कवर करना है ना।
हाँ शिव जी का हाँ कवर करना।
तो अभी आपने कहाँ से शुरू किया है,
अभी ये काशी विश्वनाथ से शुरू किया है।
कितने ज्योतिर्लिंग अभी तक घूम लिया आप?
अभी साइकिल पे दो घुमा हूँ।
तो साइकिल इतना बुजुर्ग हैं आप, फिर भी इतना एनर्जी ऊर्जा अभी के बच्चों में तो मतलब समझ रहे हैं ना, रात में लेट नाइट सोना, दिन में बारह बजे उठना, तो आपका इतना एनर्जी कैसे आ जाता है? मतलब
नहीं, मेरा जो शरीर है मैं हमेशा रेगुलर रखता हूँ, खान पान नियमित सोना ये सब। और हाँ हाँ।
नियमित सोते हैं और सुबह जल्दी उठते भी हैं, और कुछ करते हैं मतलब हेल्थी हेल्दी रहने के लिए?
और हाँ तो ये प्राणायाम करता हूँ ऐसा सब योगा करता हूँ और वॉकिंग मॉर्निंग वॉक।
अच्छा, योगा करते हैं, वॉकिंग भी करते हैं, मॉर्निंग वॉक। और खान पान कैसा रहता है?
खान पान एकदम मेरा सादा रहता है, फ्रूट और ये सलाद ज़्यादा खाता हूँ।
अच्छा,
और ये जंक फूड बिल्कुल नहीं, मिठाई नहीं।
हाँ। तो इकहत्तर साल आपका उम्र हो गया, परिवार में कौन कौन है अंकल जी?
और परिवार में तो अभी तीन बच्चे हैं बस।
और बच्चे लोग के साथ ही आप रहते हैं?
हाँ हाँ बच्चे नहीं।
तो अभी आप वहाँ से निकले हैं तो घर में आपको मना नहीं किया आपका बच्चा लोग कि इतना उम्र हो गया अभी आप बाहर मत जाइए?
नहीं वो मैंने ये साइकिल वाला नहीं बताया, मैं जा रहा हूँ ऐसा बताया।
अच्छा, लेकिन ये नहीं बोले कि आप साइकिल से जा रहे हैं ना?
हाँ हाँ वो नहीं बताया।
गजब। <laughs> क्योंकि घर में बोल देते तो निकलने ही नहीं देता।
नहीं तो वो, वो, वो लोग क्या बोलते हैं कि अभी इस उम्र में लोग जितना चलते भी नहीं, साइकिल लेके कहाँ जा रहे हो।
अच्छा, और अभी जैसे आप घूमते हैं तो रहना खाना ये सब कैसे हो पाता है आपका?
हाँ। रहना खाना मेरा रास्ते में ढाबा है या किसी का घर है, ऐसा है।
हाँ।
कोई बुजुर्ग है वो सेवाभावी तो वो भी अपने घर खाना वाना खिलाते हैं, रात को रहने के लिए भी देते हैं।
हाँ।
नहीं तो धर्मशाला है, मंदिर है, या फिर और भी कुछ नहीं मिला तो पेट्रोल पंप पे रात पे गुजारा कर लेता हूँ।
हाँ। पेट्रोल पंप सबसे बेस्ट जगह हो जाता है ना?
हाँ पेट्रोल पंप अच्छा है, वो लोग भी सहकार देते हैं, खाना भी खिलाते हैं।
हाँ। तो साइकिल में आप सारा जुगाड़ लेके घूमते हैं ना? सोने वोने के लिए जैसे कपड़ा हो गया, ओढ़ने का हो गया, बिछाना हो गया, सब कुछ लेके घूमते हैं।
हाँ मेरा ज़रूर हाँ ज़रूरी सब चीज़ रखता हूँ मैं। हाँ कपड़ा ओढ़ने का बिछाना। हाँ।
तो इस साइकिल का वज़न देख रहे हो भाई, कितना सामान ये लेके घूमते हैं। देखिए इतना बड़ा बैग है, ठीक है, बीस बाईस किलो हो जाएगा ना।
करीब बीस बाईस किलो होगा टोटल। हाँ।
तो इतना ये देखिए वज़न लेके इसी साइकिल से घूमते हैं। यहाँ पर एक लाठी भी अंकल जी ने रखा हुआ है।
और और, और ये रिपेयरिंग का सामान भी कुछ रखता हूँ, पंप ये सब।
अच्छा, पंचर वगैरह अगर हो जाता तो खुद ही बना लेते हैं क्या?
हाँ, पंचर तो मैं खुद बना लेता हूँ।
तो ये कैसे आपको मतलब कुछ करते थे क्या ऐसा कुछ काम पहले?
नहीं नहीं, वो तो सब मैं देख देख के सीखा।
तो आप काम क्या करते थे?
इलेक्ट्रॉनिक का।
इलेक्ट्रॉनिक का पहले काम करते थे, अभी करते हैं? छोड़ दिए?
अभी तीन साल से छोड़ दिया, कोरोना में छोड़ छूट गया मेरा।
तीन साल से छोड़ दिए। अभी आप इतना हेल्दी फिट कैसे हैं? मेन मतलब मेन क्या है? वही खान पान,
नहीं नहीं, मेरा ये आत्मविश्वास।
आत्मविश्वास ना, सेल्फ कॉन्फिडेंस।
हाँ तो मैं हाँ मैं मुझे जो करना है मैं करके छोड़ता हूँ। और मेरा खान पान है जो पहले।
ये अभी आपका एकदम बॉडी पूरा फिट है, कोई बीमारी नहीं है।
नहीं, कोई बीमारी चालीस साल से मैं कोई एलोपैथी दवा तो बिल्कुल लेता ही नहीं।
हाँ, फ्रूट्स वगैरह ज़्यादा खाते हैं, जंक फूड वगैरह खाते हैं, फास्ट फूड?
हाँ फ्रूट जंक फ़ूड नहीं, बिल्कुल नहीं, फ्रूट नहीं।
अभी के बच्चे लोग तो देख ही रहे हैं, मोमोज, चाउमीन, पास्ता,
उसको तो खाने के बिना रात नहीं उसकी होती है।
वो सब खाना सही है? नहीं नहीं है ना, जहर है, नहीं खाना चाहिए।
नहीं है, उसमें जहर है, नहीं खाना ये।
खाना एक्चुअली ये चाहिए ना। अभी अंकल जी को देखिए हमने ला दिया था अभी फ्रूट, अमरूद हो गया, अनार हो गया, ये सब सही है ना शरीर के लिए।
हाँ ये खाना। हाँ। हाँ ये सब शरीर है और डायरेक्ट अपने से क्या है, बल देता है।
और अंकल जी को किसी ने चिनिया बादाम दिया था तो ये इन्होंने मुझे गिफ्ट कर दिया है ना, वहाँ देखिए प्लास्टिक पर रखा हुआ है। तो अंकल जी को थैंक यू एंड बहुत अच्छा लगा, Motivation मिलना चाहिए लोगों को आपसे ये वीडियो देख करके। ज़्यादा से ज़्यादा भाई साहब ये इस वीडियो को शेयर करना और अंकल जी को देख करके मोटिवेट होना। देख रहे हो ना, अभी बीस बाईस साल उम्र नहीं होता, बच्चा लोग का तीन चार बीमारी पकड़ लेता है, ठीक है, उसके बाद बेड में सो के पूरा दिन निकल जाता है। अंकल जी अभी भी इतना साइकिलिंग करते हैं, इतना बुजुर्ग है, इतना उम्र हो गया फिर भी, और हम लोगों से ज़्यादा एनर्जेटिक है, समझ रहे हो।
और मेरा ये सब ऐसा फ्रूट खाने से मेरा नंबर भी चला गया आँख का।
पहले आँख आपका ख़राब था, मतलब पावर वाला था, लेंस चश्मा लगाते थे,
खराब मतलब नहीं, पावर वाला था का। हाँ तो अभी चश्मा उतर गया।
तो ज़्यादा फ्रूट्स वगैरह खाने से वो भी अभी ठीक हो गया।
हाँ ठीक हो गया, अभी चश्मा लगा नहीं तो ये साल में, इतने साल में क्या है, मोतियाबिंद ये दुनिया भर की बीमारी आ जाती, लेकिन मेरा जो है चश्मा वो भी निकल गया।
फ्रूट्स खाना ज़रूरी है, समझ रहे हो ना।
हाँ।
और बाहर का खाना बंद करो एंड इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करो, चैनल, चैनल को सब्सक्राइब करो, अगर फेसबुक पे देख रहे हो तो फॉलो करो पेज को। एंड अंकल जी शिव जी के बहुत बड़े भक्त हैं, तो बोलो हर हर महादेव, बाय।